आप सभी प्रिय दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है इस नए वीडियो में। आज हम चर्चा करेंगे TV18 या फिर Network18 के बारे में। Q3 रिजल्ट आ चुके हैं, बहुत बढ़िया रिजल्ट है, पूरी समीक्षा की जाएगी रिजल्ट की और साथ ही साथ में आपको बताया जाएगा कि लॉन्ग टर्म का टारगेट 100 रुपए क्यों है इसका, और वो भी बहुत जल्द अचीव हो जाएगा। टाइम थोड़ा लंबा बताएंगे, पर उम्मीद है कि उससे पहले ही ये रिजल्ट आ जाना चाहिए। टेक्निकल एनालिसिस करके पता करेंगे क्या है सपोर्ट और क्या हो सकता है रेजिस्टेंस शॉर्ट टर्म के लिए, क्योंकि कुछ दोस्त शॉर्ट टर्म में ट्रेडिंग भी करते हैं। आइए चलकर शुरुआत करते हैं। सबसे पहले TV18 के बारे में अगर हम बात करें तो देखिए TV18 का जो हम प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें, ये 2x है प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, दुगना प्रॉफिट हो गया है इस क्वार्टर में, जो कि एक बहुत बढ़िया खबर है TV18 के लिए। इसका टारगेट अब सौ बहुत जल्दी आने वाला है, ये बात आप समझ के रखिए। अगर हम बात करें यहां पर कि क्या है TV18 और Network18 के बारे में हमारे पास न्यूज, तो देखिए सबसे पहले तो आपको बता दें this is now India's number 1 news channel, जिसमें 16 चैनल इंक्लूडेड हैं और करीब करीब 70 करोड़ व्यूअर हैं और ये 15 डिफरेंट लैंग्वेजेस में आता है। ये सारा का सारा सोर्स बेस्ड इंफॉर्मेशन है, चाहे तो आप वैलिडेट कर सकते हैं। अब अगर हम बात करें Network18 में क्या-क्या इंफॉर्मेशन अवेलेबल है हमारे पास जो हमको आगे के लिए बताएंगे, तो देखिए कलर्स पे बहुत अच्छे अच्छे नाटक आते हैं। अगर आप टीवी देखते होंगे तो आपको कलर सिनेमा प्लस पे मिलते हैं, कलर रिश्ते आते हैं, बच्चों के लिए निक जूनियर है, निकोलोडियन है, और साथ ही साथ में एमटीवी, वीएचआर, तो आपको जो भी चाहिए सब कुछ मिलेगा। और इसी के साथ में अगर आप बिजनेस न्यूज देखते हैं तो सीएनबीसी TV18, सीएनबीसी आवाज और अदर अदर लैंग्वेजेस में सारे के सारे न्यूज चैनल यहां पर अवेलेबल हैं। तो ये एक बहुत बढ़िया ग्रुप ऑफ नेटवर्क है जो लॉन्ग टर्म की दृष्टि से इंडिया की व्यूअरशिप के बेसिस पर कंटिन्यू करेगा आगे अपनी लीडरशिप पोजीशन ग्रोथ के रेफरेंस में। तो उस हिसाब से बहुत बढ़िया कंपनी है, आपको अपने पोर्टफोलियो में इसको जरूर रखना चाहिए। अब अगर हम बात करें सबसे पहले कि क्या हमारे पास है खबर, तो देखिए जैसा हमने बताया डबल पैट हो गया है, तो पैट का जरा एक बार इसका विश्लेषण करते हैं यहां पर कि क्या-क्या हमारे पास खबर है जिससे आपको बताएंगे क्यों ये कंपनी में आपको निवेश होना चाहिए। तो अगर हम यहां पर इनकम की देखें तो इनकम इस बार इनकी हुई है 31,373 करोड़। पिछले क्वार्टर में जो थी वो थी 27,000 करोड़, करीब करीब कह सकते हैं 12% की इनकम में बढ़ोतरी हुई है यहां पर, जो कि एक बहुत अच्छा साइन है इस कंपनी के लिए। अब वहीं पर एक्सपेंस को भी उसी हिसाब से बढ़ा है उनका, 27,000 करोड़ की एक्सपेंस हुई है कंपेयर टू 24,000 करोड़ के। पर अच्छी बात यह है कि क्योंकि रेवेन्यू बढ़ गया है तो पैट जो है वो ऑलमोस्ट डबल हो गया है। देखिए इकतालीस हजार, चार हजार एक सौ करोड़ का है कंपेयर टू 2,100 करोड़ का। तो यहां पर प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में बहुत अच्छा उछाल आया है, जो कि एक पॉजिटिव मोमेंटम रहेगा स्टॉक के लिए आगे आने वाले समय में। इससे पता लगता है कि ग्रोथ आगे इस स्टॉक की बढ़िया रह, रहने वाली है लॉन्ग टर्म की दृष्टि से।
अब अगर हम इसमें कुछ और चीज देखें आपके यहां पर, इन्होंने एबिटा की अगर बात करें, अर्निंग पर इक्विटी शेयर, तो ये 0.16 है। और यहां पर अगर इन्होंने कुछ की हाईलाइट बताई हैं जो आपको बताते हैं कोरोना वायरस की वजह से क्या हुआ है इनका इंपैक्ट। देखिए, the outbreak of corona virus pandemic globally in India causing significant disruption and slow down in economy activities. तो इकोनॉमी एक्टिविटी तो कमजोर हो ही रही है उसकी वजह से, तो इन्होंने यहां पर कंपनी के एसेट जो है goodwill, financial asset, non financial asset, company has considered internal and external information. The company has evaluated the impact of pandemic on its business operation और based on its review current indicator, आगे आने वाले समय में कोई ज्यादा बड़ा इंपैक्ट नहीं होगा इनके on its stand alone financial result. ये बहुत बड़ी खुलासा है कि कोविड का इंपैक्ट यहां पर अब ऑलमोस्ट नलीफाई हो गया है। आगे आने वाले समय में जैसे जैसे इकोनॉमिक एक्टिविटी खुलेंगी, क्योंकि ड्राइव अब शुरू हो चुकी है कोवैक्सीन की, तो इस सब के चलते हुए ये आगे आने वाले समय में और भी तेजी से काम कर सकता है लॉन्ग टर्म की दृष्टि से अगर देखा जाए तो। तो ये बढ़िया खबर है। इस तरह से अगर स्टॉक अपने पोर्टफोलियो में है तो उसको बना के रखिएगा, और अगर आपने नहीं खरीदा है तो हम बताएंगे कि कहां पर इसको आप खरीद सकते हैं आगे आने वाले समय में। अब जो की हाईलाइट्स हैं इसकी वो हम जरा बात करते हैं। This is also BSE and NSE report जो उन्होंने फाइल की है रेफरेंस में इस कंसोलिडेटेड रिजल्ट के बाद में। तो एक स्नैपशॉट में अगर बात किया जाए तो देखिए स्नैपशॉट में यहां पर बताएंगे कि कंसोलिडेटेड जो प्रॉफिट है उनका, यहां पर ऑपरेशन रिवेन्यू है करीब करीब 1361 और ये यहां पर बढ़ गया है पिछले इस क्वार्टर पे, पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में 1425, तो 5% का कंसोलिडेटेड ग्रोथ है, सॉरी डिसेलरेशन है। और यहां पर बिफोर इनकम बिफोर टैक्स ये करीब करीब 281 के कंपैरिजन में 321 है, जिसमें 14% का इजाफा हुआ है। पर इंपॉर्टेंट थिंग है मार्जिन्स की, 24% के आसपास मार्जिन है कंपेयर टू 19% के मार्जिन के पिछली बार। तो ये एक यहां पर बहुत बढ़िया खबर है, 19% के मुकाबले 23.6% का मार्जिन है। अब Q3 ऑपरेटिंग एबिटा की बात करें तो 14% है ईयर ऑन ईयर मार्जिन, और ग्रोथ जो है 24% की ग्रोथ दिखा रहे हैं, जो कि एक बहुत ही बढ़िया लेवल की खबर है इनके साथ में यहां पर अगर आप देखें तो। तो अब देखिए रेवेन्यू तो धीरे-धीरे बढ़ रहा है, आगे आने वाले समय में रिकवरी जो होगी शार्प होगी और यहां से कोविड का इंपैक्ट जो होगा वो बढ़िया रहेगा। और देखिए यहां पर जो इनके viewership strong despite sports, IPL नहीं चल रहा है, इस बात को समझिए। अगर यहां पर आईपीएल चलता तो कितने बढ़िया तरह से इनका रेवेन्यू आता। ये बगैर आईपीएल के ही इन्होंने मार्जिन बहुत अच्छा दिखाया है। तो ये एक अच्छी खबर है। आगे आने वाले समय में जैसे इकोनॉमी एक्टिविटी बढ़ेंगी, आईपीएल गेम्स चलेंगे, इंडिया में क्रिकेट का बहुत क्रेज होता है, तो इसके चलते हुए इनके राइट्स आते हैं और जहां से इनको अच्छा रेवेन्यू और मिलेगा।
इन्होंने डिस्ट्रीब्यूट टाई अप किया है TV and digital continue drive subscription growth. तो यहां पर सब्सक्रिप्शन रेवेन्यू भी बहुत अच्छी तरह से बढ़ रहा है इनका, ताकि आगे आने वाले समय में ग्रोथ इनकी बढ़ती रहे। तो ये तो हुआ मेन विश्लेषण। अगर हम यहां पर बात करें इसकी, तो आगे का ग्रोथ कैसा लग रहा है? देखिए हमारे हिसाब से बेटर डेज आर अहेड। यहां पर आईपीएल शुरू होगा और आईपीएल के बाद में यहां पर इंडिया में फीमेल कितने सारे नाटक देखते हैं, कलर्स के तो इतने सारे नाटक, हमारे घर में तो कलर्स ही चलता रहता है ज्यादातर, और अगर बच्चों का टाइम मिलता है तो बच्चे फिर निकलोडियन और ये निक जूनियर ही देखते रहते हैं। तो इस तरह से आप समझिए, आप अपने घर में भी जरा इसको एनालिसिस कीजिए तो आपको पता लगेगा कि कितने अच्छे चैनल्स हैं और किस तरह डिमांड है। अब क्योंकि पे पर यूज है तो उस हिसाब से इनकी ग्रोथ और भी तेज रहेगी। तो हमारे हिसाब से better days are really ahead for this company. तो ये अच्छा रहेगा, आप अपने पोर्टफोलियो में इसको ऐड करके रखना चाहिए आपको। अब please consult your financial adviser before investing and trading. और फंडामेंटली बहुत स्ट्रांग कंपनी है, बहुत स्ट्रांग ग्रुप है, और इनका जो अरे ऑफ स्पेक्ट्रम है, जो उन्होंने कवरेज दिया है वो बहुत बढ़िया है इस हिसाब से देखा जाए तो। तो चैनल का फाइव एफ रूल हमेशा ध्यान रखिएगा, पांच परसेंट से ज्यादा अपनी कैपिटल मत लगाइएगा किसी भी स्टॉक में, ये हमारी आपको सलाह रहेगी। अब जरा चलकर कुछ टेक्निकल विश्लेषण किया जाए और बताएंगे कि कैसे इसमें चल सकता है आगे आने वाले समय में। तो देखिए अगर हम इसका यहां पर एक रेंज निकालें आपके लिए, तो ये एक बढ़िया कंसोलिडेशन रेंज से निकल के बाहर आया है। यहां पर अगर हम इसको यहां से देखें तो इसने यहां से ये एक तरह से पैटर्न बनाया है, अपवर्ड, अपवर्ड जर्नी का चैनल सा बना है एक तरह से। तो ये देखिए ये चीज जो बन रही है ये एक बहुत बढ़िया पैटर्न बन रहा है इस स्टॉक का। आगे आने वाले समय में ये खूब तेजी से ग्रोथ करने की उम्मीद रखेगा यहां से। तो ये कंसोलिडेशन और अपवर्ड ट्रेजेक्टरी में जो बन रहा है, एक बार इसने अगर चौंतीस रुपए को क्रॉस किया तो फिर ये बयालीस रुपए जाएगा। शॉर्ट टर्म के ट्रेडर्स इसका ध्यान रखना, जैसे ही चौंतीस रुपए को क्रॉस करे तो इसको चालीस रुपए का, बयालीस रुपए का आपका टारगेट होना चाहिए। तो देखिए दोस्तों छह रुपए का टारगेट है आपका, अट्ठारह परसेंट के आसपास आपको प्रॉफिट मिल जाएगा शॉर्ट टर्म में। तो इसको जरा अपने चार्ट पर दोनों में अलर्ट लगा के रखिए ताकि आपको पूरी डिटेल करते रहे। अब अगर कुछ स्टडीज इसमें ऐड की जाए तो Bollinger band one of our favourite indicator, बहुत अच्छा कंसोलिडेशन हो चुका है, बहुत प्यारा कंसोलिडेशन हो चुका है, यहां से अब ऊपर जाने के लिए तैयार है। और जैसा बताया एक बार अगर चौंतीस रुपए क्रॉस किया तो फिर ये अगला जो इसका टारगेट है वो रहेगा बयालीस रुपए का। इसी के साथ में अगर हम यहां पर आरएसआई का स्टडी भी ऐड करें तो देखिए आरएसआई के बेसिस पर इसने अभी न्यूट्रल जोन कह सकते हैं 53 के आसपास है। और साथ ही साथ में अगर हम सुपर ट्रेंड देखें तो सुपर ट्रेंड के बेसिस पर यहां पर इसने बाय सिग्नल जनरेट किया हुआ है और अच्छा मोमेंटम ऊपर चल रहा है तब से। यहां पर पिछले डेढ़ महीने से बाय सिग्नल जनरेट है। मोमेंटम स्लो होता है पर जब भी कोई बड़ी न्यूज आती है या कोई एक्विजिशन होता है या कोई नया सीरीज शुरू होती है तो इसकी एकदम तेजी से बढ़ेगा। जैसे ही आईपीएल सीरीज शुरू होने वाली होगी तो स्टॉक बहुत तेजी से बढ़ेगा, इसलिए आपको बोल रहे हैं यहां पर अक्यूमुलेट कीजिए आप। और अगर जो कोई लॉन्ग टर्म का बायर है तो करंट मार्केट प्राइस पर अपनी 50% क्वांटिटी इसमें खरीद सकते हैं, बाकी 50% क्वांटिटी आप उनतीस रुपए के आसपास खरीदने के लिए कोशिश कीजिएगा। तो ये हमारा कंक्लूजन है।
इस तरह से आप अपनी एवरेज कॉस्ट को कम रख सकते हैं और इसमें अपनी पोजीशन बना सकते हैं। अभी यहां पर हमारा इसमें बहुत बुलिश व्यू है और हमारा टारगेट आने वाले तीन साल के अंदर ये सौ रुपए क्रॉस होना चाहिए दोस्तों। सिंपल सलाह, बाय करके रखिए और होल्ड मेंटेन रखिए अपना, ताकि आपको अपना टारगेट जल्दी मिल जाए। दोस्तों अगर आप स्टॉक मार्केट की लर्निंग करना चाहते हैं, स्पेशली आप Day Trading में पैसा कमाना चाहते हैं, तो उसके लिए हमने एक महीने का कोर्स, कस्टमाइज कोर्स डिजाइन किया है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आपको करना कुछ नहीं है, आप हमें मेल ड्रॉप कीजिए, आपको सारी डिटेल मेल पे मिल जाएंगी और साथ ही साथ में आपको बताएंगे कैसे हम यहां से प्रॉफिट कमाते हैं, किस दिन लॉस भी होगा उस दिन का भी एनालिसिस किया जाएगा पर्टिकुलरली, और वो एक्सक्लूसिव वीडियो सिर्फ और सिर्फ पेड मेंबर को दिए जाएंगे। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो मेल ड्रॉप कीजिए। आपके लिए चार वीडियो प्रस्तुत है। जय हिंद, जय भारत, बाय गाइस।